आनंद जीव का सुभाव है मन का सुभाव है सुख लेना या वो दुखी हो जाता है मन प्राय या तो दुखी होगा या सुखी होगा पर आपका जो सुभाव है वो आनंद का है आपका हाँ मन दुखी हो जाता होगा या सुखी हो जाता होगा हरशित होता होगा कभी विस्मित होता होगा कभी आहत होता होगा चिंदित और दुखित होता होगा यह आपका मन आप नहीं आप कभी दुखी नहीं हुए आपको कोई दुख नहीं पहुंचा सकता जिस दिन आप चाहें तो कभी भी कोई आपको दुख नहीं दे सकता बस आपको ग्यान में खड़े रहना है फिर कोई दुख नहीं दे पाएगा आपको कोई नहीं दे पाएगा इस तो मन है जो दुखी हो जाता है आप में आपका मन दुखी है या सुखी है वो जई है कभी लगता है में जीत गया कभी हार गया किसी की रूप सौंदरे को देखकर वस्तुपदार्थों को देखकर किसी की अटालिका वाहनों की लंबी कतार और उसकी धन की व्रद्धी अथवा उच्छ पद्प्रतिष्ठा देखकर जो चिंतित आहत होता है वो मन है आपका या थोड़ा सा पद्पाकर जो बौर आ जाता है वो मन है आपका जड़ा सा पद्प्रत क्या मिल गया है तो हर दिन हर पल आपको अगर पंग्ती चाहिए दूसरे को नहीं आगे बैठने दोंगे पूर वहोने के बाद भी अतीत में था कोई पद अब तो नहीं है पर मन है के घेरे बैठा है पहली पंग्ती के ही लिए चिंतित है वो सब में है ये स्प्रहा प्रहा तो ये सब में है महापुरश भी तो इस प्रहा से मुक्त होना चाहते हैं बित्टेशना को तो कोई भी जीत लेगा पुत्रेशना को लोकेशना कैसे जीती जाए तो जो ऐसे अग्र बनकर हर पल बंदनिये भाव में ब्रम्मा रहते थे कि उन्हें अभ्यास हो गया था यामवर्ण कुबेर आदी उन्हें नित्ते प्रणाम करें कई लोग को प्रणाम का अभ्यास हो जाता है वो ढूंड़े होते कि आज किसी ने नहीं किया कहां गये सब आज शीष भुगाया इनी किसी ने व बथा टेकने बालों की भेड़ कहां चले हैं तो यह जाएंगे जहां को शीष भुगा है अभ्यास हो गया है इज यह आज एक अ इतना सहेच, इतना नेरवएद्य है, इतना स्वाभाविक, ये ब्रभम महीं जगता। अश्रु का एककर्ण जितना है वैसे सागर देखा, वैसे जलकन देखा, वैसे ओसकर्ण देखा, पूरी प्रकृति में ब्रमता, पुरी प्रकृति में इश्ष्ण समया हुआ है। उन्हें पहली बार अनभव हुआ वो ब्रह्माकार अनभव जिससे वेद निकले है जिससे वेदत ध्वनित होते है जो पुरी स्रश्टी का करतार है जो स्रजन्हार ब्रह्मा को पहली बार ब्रह्मानभ होती हुई इश्वरानभ होती हुई कि ये प्रम्म सरवत्र उससे भिन कुछ नहीं मैं भी उसी का स्वरूप हूँ अभी बूंध है लेकिन सागर में मिल जाने के बाद तो वो सागर हो जाती है अभी तो बूंध है और कुछ बूंधों ने मिलकर अंदोलन कर दिया कि हम तो अलग एक जगत बसाएंगे अपना कोई नदी आये जील जलाशे है सरोवर है मेग धाराएं है हमारा तो कोई अस्तित्वी नहीं है ना आदर है ना मान है ना सम्मान है हम भी तो कुछ है ऐसे कुछ बूंधों ने अंदोलन किया और कहा कि सलिनाओं का कितना सम्मान सरोवरों का कूप जलाशेओं का मेग धाराओं का सागर का हमारा भी तो कोई जीवन है ऐसे के करेकर शिला पट पर एक ऐसे पत्थर पर रूठ कर बैठ गई कुछ बूंधे एक पवन का जोका आया उनको सबको सुखा कर चला गया लेकिन जो हटी थी जिद में थी कोई बड़ी सी बूंध उसे लगा कि इससे पहले कि ये पवन मेरा अस्तित्त ही मिटा दे ये बयार का जोका मुझे ही खो दे मुझे ही ले जाए मिरे रूप नाम का है कल्यवर अस्तित्त को तुम्हे विराठ हो जाओ हवी हवा उसके पास आना ही चाहते थी कि वो बूंध धरक कर सागर में चले गई और सागर बन गई उसे लगा कि अब तु मुझे मिटा नहीं पाएगी हमने सागर हो गई